जमुकश्मीर के कट्वा में पुलवामा आतंकी हामले के खलाफ लोगों का घुस्सा भड़ा गया है। इन लोगों ने CRPR जवान पर हुए आतंकी हामले के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार ठेराया। और कट्वा शहर के एक चौराहे पर एकठा होकर पाकिस्तान के खिलाफ प्रदर्शन कर दिया। जवानों की शहादत से भड़के इन लोगों ने पाकिस्तान से बदले की मांगी। हाथों में तिरंगा लहराते हुए प्रदर्शन कर रहे लोग धरने पर बैठ गए और सड़क को जाम कर दिया। पाकिस्तान के खिलाफ हुए इस प्रदर्शन की वज़े से एक अच्छुआ की और आने वाली सड़क पर गाड़ियों की लंबी खतार लग गई। हारा की जैम में फसने के बावजूद लोग पाकिस्तान के खिलाफ हो रहे इस प्रदर्शन का समर्थन करते दिखिये और वहां मौझूद सुरक्षबल के जवानों ने भी लोगों को हटाने की कोशिश नहीं की। जिसके बाव प्रदर्शन कर रहे लोगों ने सेना के समर्थन में नारे बाजी शुरू कर दी और वहां देश भक्ती के नारे भी गूलने लगे। प्रदर्शन में शामिल लोगों ने पुलवामा आतंग की हमले के लिए पाकिस्तान को करारा सबख सिखाये जाने की मांग की। यही नहीं कुछ लोगों ने तो पाकिस्तान के खिलाफ एक और सर्जिकल स्ट्राइक को जरूरी बता दिया। पारे सरकार से यह अपील है कि एक बड़ी की सच्ट्राइक की जाए और पाकिस्तान का नाम और निशान दुनिया के नक्षे से मिटा दिया जाए। पुलवामा में आतंकी हमले के बाद प्रधान मंत्री ने पाकिस्तानी आतंकवादियों को उनके किये कि सजा भुगतने की चेताब नी दे दी प्रधान मंत्री ने देश की जनता से इवादा किया है कि शहीदों के उकुर्बानी जाया नहीं जाएगी। और आतंगवादियों के खात्मे के लिए सेना और सुरक्षा बल को खुली छूट दे दी गई है सुरक्षा बलों को लिए आगे की कारवाई ताय करने के लिए समय क्या हो स्थान क्या हो स्वरूप क्या हो वो सारे फैसले करने के लिए इजाज़त दे दी गई है पीम ने इशारों में ये भी साफ कर दिया कि पाकिस्तान से इस काईराना हरकत का चुन-चुन कर बदला लिया जाएगा पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान के खिलाफ देश में जबरदस्त गुस्सा है और प्रधानमंत्री के भाशन में भी उसकी जलक दिखी उन्होंने पाकिस्तान को आतंकवादियों को पनाह देने के लिए आड़े हाँ थो लिया और आर्थिक मदद के लिए दरदर भटक रहे पाकिस्तान की खिली उड़ाई उसके लिए अपना रोज मरा का खर्चा तक चलाना मुश्किल हो गया है साथी प्रधान मंत्री ने डंगे की चोट पर ये दावा किया कि भारत के खिलाफ पाकिस्तान की हर साजिश नाकाम होगी पूरे विश्व में अलग खलग पड़ चुका हमारा पडोसी देश अगर ये समझता है कि जिस तरह के कृत्ते वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रट रहा है उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी ये नहीं कर पाएगा और नहां कभी ये होने वाला है जमो कश्मीर के पुलवामा में आतंकी हमले में शहीद हुए CRPF जवानों में एक पंकर श्रिपाथी यूपी के महराच गंच के रहने वाले थे पंकर श्रिपाथी की शादत की खबर मिलते ही पूरे इलाके में मातम पसर गया और शहीद पंकर स्रिपाथी के परिवार को ढानने इलाके के लोग उनके मकान में जुट गए वहीं बेटे के शहीद होने की खबर मिलने के बाद बेहाल हुए उनके माता पिता को समहालना मुश्किल हो गया माता में डूबे शहीद के पिता ने जवानों की शहादत का बदला लेने की मांग की इस दोरान इलाके के लोगों ने पाकिस्तान के खिलाफ अपने गुस्से का इजहार किया और 42,000 पाकिस्तान में भुश कर जब तक इंडिया की लोग मारेंगे नहीं हमारे गाउं के हजारों लोग साहनी में भरती होंगे शहीद पंकर स्रिपाथी 10 फरवरी तक इसी मकान में छुट्टी बिताने के बाद यूटी पर लोटे थे लेकिन पुलवामा में वो आतंकी हमले का शिकार होगे